अरे निर्मल भैया, का बात है? कपार पर हाथ रखे बहुत चिंतित मुद्रा में आप बैठे हो, कौनो भारी मुसीबत आई गवा का? आज हम बहुत kanfuz हूँ भाई, ब-, बहुत ही ज्यादा kanfuz हूँ आज हम। भैया बल्ब फ्यूज होते हुए तो हम कई बार सुना है, लेकिन ये कान फ्यूज होते हुए आज पहली बार सुन रहा हूँ भाई। आखिर मामला का भवा, पूरी बात हमका साफ साफ बताओ तो सही। अरे भवा का भैया, अ, मामला यह है ना, ये वो आज हम एक बहुत बढ़िया स्कूल में अपने एगो लड़का के, अ, एडमिशन करावे गवा रहन। तो जब हुआ एडमिशन करावे हम पहुंचा तो प्रबंधक से बात किया। प्रबंधक से कहा भाई हम आपके स्कूल के बहुत नाम सुना है और यही लिए अपने लड़का का एडमिशन करावे आवा है, लेकिन भाई हमारे एगो शर्त है। वो शर्त ये हो कि हम एक ट्रायल क्लास करबे, आ, क्लास आपके चली, हम पीछे बैठ के सुनत रहबे, कैसे आप पढ़ावत हो, कैसे आपके टीचर पढ़ावत हैं। अगर हम संतुष्ट होइबे तब हम आपके विद्यालय में अपने लड़का के एडमिशन करौबे। अच्छा, फिर का भवा? आ, फिर का भवा? आ, प्रबंधक जी, आ, तैयार हो गए, आ, बोले जाओ आप क्लास में बैठ के ट्रायल ले लो। तो हम अपने लड़का का लेके गए क्लास में, अगले सीट पर उनका बैठा ही दिया और हम जाई के एकदम पीछे वाली सीट पर बैठ गए कि देखी पढ़ावत का, कैसे पढ़ावत है। आ थोड़ी देर के बाद घंटी लगा, फिर घंटा लगा। नहीं, घं-, घंटी, घंटी यही लिए लगा कि, कि प्रार्थना के लिए लगा। तो घंटी लग गवा, प्रार्थना हो गवा। अब जब प्रार्थना संपन्न हुआ तो घंटा लग गवा। और घंटा लगा तो बायोलॉजी वाले टीचर क्लासरूम में आई गई। बायोलॉजी वाले टीचर क्लासरूम में आई के बच्चन का पढ़ावत है, सेल के मतलब बतावत है। बताइन का सेल का मतलब शरीर की कोशिकाएं। सभी बच्चा लोग याद कर लिया जाए। अब बच्चे याद किए हैं कि ना याद किए ये तो हमका नहीं पता, लेकिन हम जरूर याद कर लिया। पहली बार सुना रहा है सेल मतलब शरीर की कोशिकाएं, तो हम तो बिल्कुल याद कर लिया भाई। चलो, और बड़े खुश भी बहन कि चलो आज स्कूल में आए, बहुत बढ़िया स्कूल है भाई, इमा एक नई जानकारी देते हैं, बहुत बढ़िया बढ़िया बच्चन का सिखावत है। हम तो बड़े खुश बहन कि अब तो लड़का का हमका एडमिशन कराना है तो यही स्कूल में कराना है। थोड़ी देर के बाद का भवा, फिर एक घंटा लग गया। जब घंटा लग गया तो ई टीचर चले गए, अब सिर्फ फिजिक्स के टीचर आए गए। जी हाँ, फिजिक्स वाले टीचर आए गए। अब वो बतावत हैं कि अब आप बच्चा लोग ध्यान से सुनो, सेल का मतलब हम बताई थे। तो हमका लगा सेल का मतलब बतावत हैं, एक मास्टर तो भी बताए गए सेल, सेल मतलब शरीर की कोशिकाएं, और यह बतावत हैं कि मतलब कि आज पूरा मजबूत कर दे हैं सब बच्चन का कि सेल मतलब शरीर की कोशिकाएं। लेकिन ही मामला गड़बड़ हो गया। अब फिजिक्स वाले टीचर का बतावत है सेल, सेल मतलब बैटरी।
सेल मतलब बैटरी। अब हम बहुत कंफ्यूज हो गए भैया, बहुत कंफ्यूज हो गया कि ई टीचर कहूँ भुलाए तो नहीं गए हैं। अब मैं तो बतावत रहे सेल मतलब शरीर की कोशिकाएं, अब फिजिक्स के वाले बतावत है सेल मतलब बैटरी, तो अब हम ऊ का याद करें कि ई का याद करें। अब हम बड़े कंफ्यूज हो गए भैया, लेकिन फिर भी हम सेल मतलब बैटरी भी याद कर लिया। भाई अब टीचर हैं, हम उनके उनसे तर्क तो कहीं नहीं सकत रहा। सेल मतलब बैटरी दोनों याद कर लिया, सेल मतलब शरीर की कोशिकाएं और सेल मतलब बैटरी दोनों। फिर एक घंटा लग गया, ये टीचर चले गए। जब ये टीचर गए तो इकोनॉमिक्स वाले टीचर आए गए। इकोनॉमिक्स वाले टीचर आए तो वो बताते हैं सेल मतलब बिक्री। अब हमरे भैया बर्दाश्त से बाहर होगा, ई कंफ्यूज लोग कहे करत हैं, कोई कुछ बतावत है, कोई कुछ बतावत है। ये इकोनॉमिक्स वाले टीचर आए गए बतावत हैं सेल मतलब बिक्री। अब बात यहीं खत्म हो जात तो बात अलग रहा है। और थोड़ी देर के बाद हिस्ट्री वाले टीचर आए गए। अब हिस्ट्री में क्या पढ़ा होता है, सेल मतलब जेल। लो अब अब कौन याद करें, सेल मतलब जेल। अब ये जेल बतावत हैं, हम बहुत कंफ्यूज होएगा भैया, हम बहुत कंफ्यूज होएगा। अब हमसे बर्दाश्त नहीं होता, हम सर पर हाथ रख के बैठे रहन। अत्ते में फिर घंटा लग गवा, घंटा लग गवा, ये टीचर चले गए। अंग्रेजी वाले टीचर अब सी आई गए। अंग्रेजी वाले टीचर आए तो कहते सेल मतलब मोबाइल। ले सेल मतलब मोबाइल। हमसे बर्दाश्त नहीं भवा भैया, तुरंत हम उठे, लड़का के हाथ पकड़ा नो क्लासरूम से बाहर हो गए। जैसे बाहर भैन प्रबंधक जी मिल गए। कहा भैया संतुष्ट नहीं हो का आप हमरे विद्यालय से? अरे हमरे तो खोपड़ी रहे गरम भैया, बिल्कुल गरम रहा है, हम तो बिल्कुल गेर में आए गए। लो स्कूल खोले बैठे हो, तमाशा लगाए बैठे हो का तुमरे स्कूल में लड़कन का हम पढ़ावे भेजें, ऐसे पढ़ावा जाता है? अरे डाउन स्कूल में पांच टीचर मिलके एक मत नहीं हो सकता है, वो कुछ बतावत है, वो कुछ बतावत है, वो कुछ बतावत है। वही स्कूल में लड़के का सीखिए हैं, का उनके दिमाग में बात बैठी, का यूनिटी आई, का एकता आई उनके अंदर। हम भैया तुम्हारे स्कूल में न पढ़ाई पाऊँ। लड़का कर लेके चले आन, बहुत कंफ्यूज रहन, बहुत टेंशन में रहन। घर पर गयन, उदास बिल्कुल बैठे रहन। अत्ते में हमरी मेहरुआ आई गई। अब वो ऐते हमरे चेहरा का देख के, हमार हाव भाव देख के कहती,
का जी आप इतना उदास काहे बैठे हो? अब तो आप लड़का के एडमिशन कराओगे हो रहा, फिर टेंशन लेके चले आए हो घर पर, का मतलब है? का दिक्कत है बताओ हमका, कोई दिक्कत होए समस्या होए तो हमका बताओ।
अब हम भैया जौन समस्या रहा है, जौन हमका बताए रहे सेल के मतलब पांचों लोग, सेल मतलब शरीर की कोशिकाएं, सेल मतलब बैटरी, सेल मतलब बिक्री, सेल मतलब जेल, सेल मतलब मोबाइल, सब हम मेहरुआ का बताए दिया। सब एक को एक को छुपाया नहीं, सब मेहरुआ का बताया दिया। अब मेहरुआ बिगड़ गई।
लो, कौन स्कूल में आप लेकर हमें लड़का चले जाओ? सब बेवकूफ पागल है, सब बेवकूफ बनावत है आपका। कोई पता ही नहीं है कि सेल का मतलब क्या होती।
हमका का होती तब?
सेल मतलब साड़ी पर डिस्काउंट।
अब हमरे तो हवालत खस्ता। अभी तो नया आई गया सेल के मतलब, सेल मतलब डिस्काउंट बतावा थी। हम ब-, ब-, बहुत कंफ्यूज है भैया, बहुत कंफ्यूज थे। हम कहा तुमरे बात हम काहे मानी, जौन टीचर हुआ पढ़ावा हो तो पढ़े लिखे हैं और तुम तो एक क्लास पढ़बो नहीं किए हो, तुमका कैसे पता लगा कि सेल मतलब डिस्काउंट? तो काहे लगी?
लो, हम ऐसे खाली पीली ना आए, हम बताई थे। चलो हम प्रत्यक्ष आपका प्रमाण दे दी।
अब हमारे साथ गाड़ी पर बैठी और चल दिए हम लोग अयोध्या की तरफ। अयोध्या शहर में गए, एक मॉल के सामने हमका ले जाके खड़ा कर दी। और जब मॉल के सामने खड़े भए उधर देखें तो हमरे आंख फटी के फटी रही गवा। कहे सामने बड़ा बड़ा बोर्ड में लिखा रहा है सेल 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 सेल, और चारों तरफ साड़ियां साड़ियां टंगी रहा है और सेल सेल लिखा रहा है, सेल पर डिस्काउंट। सेल मतलब डिस्काउंट बीस परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट, पचास परसेंट। हमरे माथा घूमेगा बिल्कुल, हमरे बिल्कुल माथा घूमेगा। और हमरे दिमाग में बात आवा कि पढ़ाई लड़का का कौन फायदा वही स्कूल में, उससे ज्यादा तो हमारा अनपढ़ मेहरुए जानकारी हो। हे भैया हम चुप पाया अपन माथा पीट लिया, हमरे कुछ समझ में नहीं आवा। लेकिन इतना पक्का दिमाग में बात आएगा, मेहरुआ हमार पढ़े लिखे हुए चाहे न पढ़े लिखे हुए, लेकिन बोलत बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही बोला थी। कैसे वो हमका प्रमाण दे दी से सेल, सेल मतलब डिस्काउंट। अब आप बताओ हमका, नहीं आप इतने देर से वीडियो देखा तो आप बताओ, आप सेल मतलब का जाना तो आप संतुष्ट हो कि नहीं हो? और नहीं हो तो कोई से पूछो ना, मेहरुआ से पूछो। अगर आप पढ़े वाले लड़का हो तो हमका कमेंट करके बताओ सेल मतलब का होती। और अगर लड़के के बाप हो तो और जरूरी है हमका बताओ कि सेल मतलब का होती, आप संतुष्ट हो कि नहीं हो। ठीक है, तब तक हम चले थे भैया अगले वीडियो की तैयारी करे थे। आप कमेंट करके तब तक हमका बताओ कि सेल मतलब का होती।